जैहिन दोस्तों समाधान में आपका एक बार फिर से बहुत-बहुत स्वागत है और आज जिस समस्या की बात हम करने जा रहे हैं वो है पीले दात या फिर दातों का पीलापन तो ज्यादा समयना बरबात करते हैं इस वीडियो को फटा-फट शुरू करते हैं अपनी समस्या के समाधान के लिए हमारे यूट्यूब चैनल समाधान को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ कमेंट सेक्शन में जाकर अपनी समस्या लिखे ताकि जल्दी उस समस्या का समाधान आपको मिल सके टिप नमबर वन हमें चाहिए बेकिंग सोडा साथ ही साथ आदा नीमबू आदा चमच टेबल स्पून के अंदर तीन से चार बुंदे नीमबू के रसकी मिलाकर उसका एक पेस्ट तयार कर लें अब इस पेस्ट को टूद ब्रश पे लगा के अपने दातों की अच्छे से सफाई कर लें सफाई करने के बाद आपको सीधा इस पेस्ट को धोना नहीं है इसे अपने मूँ में कम से कम दो मिनिट तक रखे रहने दें दो मिनिट बाद साफ पानी से कुला कर लें हफते में एक बार करने से आपको अपने दातों का पीलापन गायब होता हुआ दिख जाएगा याद रखिएगा इसे आपको हफते में एक बार से जादा नहीं करना और उन लोगों को जिनके दात सेंसिटिव हैं उनको भी ये नहीं करना क्योंकि ये सेंसिटिव दातों के लिए परेशानी पैदा कर सकता है ये एक प्राचीन तकनीक है जिसके अंदर हम अपने मूँ के अंदर आदा चमच तेल रखते हैं और उस तेल को 20 मिनिट तक अपने दातों के साथ तच में रखते हैं याद रखना आपको कुल्ला नहीं करना बस अपने दातों के साथ उस तेल को लगा के रखना है 20 मिनिट बाद आप उस तेल को फैक दें जो तेल आपको इस्तमाल करना है वो आप एक cooking oil लेंगे जैसे की नारियल का तेल याद रखना आप जब इस तेल को फैकेंगे तो आपको इसे dustbin में या फिर घर के बाहर फैकना है क्योंकि नारियल का तेल room temperature पे थंडा होके जम जाता है और अगर आप इसे अपनी तो वहाँ पे जाके ये जम सकता है 20 मिनिट तक इस तेल को अपने मूँ में रखने के बाद जब आप इसे बाहर फैकेंगे तो इसके बाद आपको एक mouth wash से gargle करना है इस technique से आपको अपने दातों की sensitivity में फर्क दिखता है साथ ही साथ आपके दातों में जो bacteria present होते हैं वो दीरे दीरे खतम हो जाते हैं अगर हमारी tip number one आप हफते में एक बार से जादा इस्तमाल करते हैं और आपको अपने दात कमजोर महसूस होना शुरू हो जाता है तो आप हमारी tip number two इस्तमाल करके उनकी ताकत बापस हासल कर सकते हैं तो आज के लिए इतना ही दोस्तों आपको अगर अपनी समस्या का समाधान मिला हो तो हमें comment section में लिखना ना भूलिएगा जैहन कर दो हमें